आप सुभी का स्वागत एक और फ्रेशन वीडियो में और आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे FFC मोड के बारे में बट उससे ज़्यादा जरूरी होने वाली है पुरी पुरी वीडियो रूल बुक्स के उपर को की काफी सारे कॉंपुटेटिव सेक्रेट के अंदर जो कि आने वाली वीडियो में आपको मिलने वाले बहुत खास वीडियो तो आपको बहुत जाना मजा आने वाला है इस चैनल पर आने वाले कॉंटेंट के लिए में जैसे वादा करें था फैब में बहुत सारा कॉंटेंट आने वाला है और आज के वीडियो पूरी देखना क्योंकि ये वीडियो काफ़ी जड़ा इंपॉर्टेंट है अगर आपका FFC मोड के मैचेस बज़े में उससे पहले देख लो और अगर आपने खेल ली है तो ये वीडियो एक बर ज़ूर से और देखना है क्योंकि आने वाले टाइम पर आपके लीग स्टेजेस और साथ से क्ल बहुत ज़्यादा जरूरी क्योंकि यहां पर आप में से बहुत सारे लोग हो सकता है क्वालिफाय करने के बाद भी गड़बल करें तो कुछ चीज़े बतार के जो आपको समझाना चाहिए यहां पर सबसे पहली बात तो यह प्री रेजिस्टेशन रेजिस्टेशन के एडमीन सबको अलाउट नहीं करेंगे तब तक आप कुछ नहीं कर सकता और इसी के साथ ही सथ अपने एक फ्रेश निव अकाउंट माल लो मेरा पुरान अकाउंट बरबाद हो गया फिर मुसकी साथ नहीं खेलना चाहता हूं तो कुछ कंडिशन के बाद या अपने अकाउं निकल जाएगा तब लोग कर सकते हो या फिर यहां पर भाईया माल लो की कुछ लेवल रिक्वार्मेंट्स हुई और यहां पर पुरान एकाउंट से अपने खेल पार हो तो नए अकाउंट पर कम से कम अतने लेवल होने जरूर है जितने मागी के टॉर्णमेंट के हिसाब स और यह कुछ कंडिशन्स रखी गई है तो आपको इन शीच को फॉलो करना है क्योंकि बहुत सारे नए प्लियर्स आने वाले हैं FFC मोड्स FFIC के अंदर या आने वाले टॉर्णमेंट्स के अंदर और इस बात का आपको ध्यान रखना है अब तुम्हें एक मज़े की बात ब कर रहे हो तो लीक स्टेजिस से पहले पहले है लीक स्टेजिस के दोरान तुम्हें बहुत सारी स्पॉंसर आएंगे कहेंगे देखो हमारी टीम के नेम से खेल लो हमारे नाम से खेल लो तुम्हें इतनी सैलरी देंगे और गलती से भी मत जाना चूंकि तुम्हें नहीं पता तुम्हारा तुम्हें अपना नुक्सान करा दिया तो जब भी तुम्हें इसे टॉर्णामेंट की बीच में कोई स्पॉंसर्स को नहीं पकड़ना है बट एक और चीज़ है देखो यहां पर अगर तुम्हें कोई स्पॉंसर लेक्र आने अगर तुम्हें लेके आने तो नेशा बिलकुल चेंज नहीं होना चाहिए और साथ यहां पर जो टेक्निकल मेटिंग्स होती है जब अपने FFC मोड खेल लोगे न इसके पर एक टेक्निकल मेटिंग होगी बारा टीम्स की या फिर टोटल अठारा टीम्स की जो कि यहां पर क्लोज क्वालिफार्इस के अंदर बारा नेम को फाइल करना है और आपका नेम चेंज नहीं होगा अगर आपने टॉनमेंट जोइन करने के बाद अल्रडे एक बार नेम चेंज कर दिया है इन चीज़ों को आपको ध्यान रहना है अगर 2022 में कोई भी टॉनमेंट खिल लो तो 2022 की स्टार्टिंग में आपकी 16 साल उमर ने होनी बहुत ज़रा ज़रूरी है अगर 2020 में के लिए तो 16 साल मतलब जनवरी से पहले आपकी 16 साल होनी बहुत ज़रा ज़रूरी है इसके साथ-साथ कुछ और चीज़ों होने वाले जिनका आपको ध्यान रखना है हैकिंग एक्स्प्रोटेशन साथ इसाथ अगरम बात कर करना है कि मैं तुझे नहीं बारगो तो मुझे मत मारगो इस चक्र में इस ताइम पर आपको पता शेंशन आने वाले मैं आपको आगे बताऊंगा उसके बारे में बट एक और चीज़ आपको बताना चाहूंगा अभी कुछ दिनों पहले मेरी गिरीन ऑफीचिल से बात वी थी इस पॉइंट के रिगाडिंग मैंने बोला था कि यहां पर आरोजी जैसे डिवाइजस में कई सारी प्लेयर्स ट्रीगर्स का यूज कर सकते हैं और साइद अभी एक नया पॉइंट भी ढाल दिया गया है कि आपको आरोजी के अंदर आर और एल वन का यूज नहीं करना तो ट्रिगर्स का भील्कुल भी यूज नहीं करना है फिर प्ले करना है यहां फिंगर स्लिप सब लोग पहें सकते हो पाउडर लगाकर करेंगे खेल सकते हो अबना फर्स और कोई थार्ट पार्टी सॉफ्ट्वेर ब्लूस्ट एक किसी में गेम नहीं कहलना है समझ गहे हों और आपको इसके करने कर ली होगी क्योंकि आज ही हमारा होने वाला है हमारा FFC मूड बट आगे अगर आप यह वीडियो देखे हो तो आपकी मदद करेगा और revival zone आने वाल टाप आपको आने वाल टाप में मिलते रहेंगे अब ये चीज़ का अपको ध्यान ठाटना है कि आप अगले गेम के अदर इसके ओपर ते की key study आ सकती है अगर तुम आज की वीडियो का लाइक इम कंप्लीट करते हो, तो लाइक इम कंप्लीट करो, मैं एक बड़ी आसी case study तुम्हारे ले क्या हूँगा, तो चलते हैं अभी अगले point की तरफ, अभी बात करते हैं कुछ खास tips के बारे में, और जो बाते मैं आपको last में बताना चाह करेंगे, यह timing होने वाली है, जहां पर आपको कम से कम पर match 30 skill करने पूरी team को, अगर आपको आगे qualify करना है, क्योंकि बहुत tough competition होने वाला है, बहुत सारी बड़ी बड़ी teams आ रेकियों open qualified skill, मतलब FFC mode खेलने के लिए, तो try करना कोई गलती ना हो, क्योंकि यह बड़ी teams करेंगे, तो 10 के 10 खेलना, क्योंकि आपको नहीं पता कौन सा मैच अच्छा जाएगा, कौन सा खराब जाएगा, तो 10 के 10 का फाइदा उठाना है, साथ जैसे कि मैं आपको पहले बे बताया है, अगर आप लीव करते हैं, हमारे spawn island को, जो lobby होते हैं, 48 के 48 players नजर आते हैं, बाकि आपका score माइनस नजए, अगर 10 का माइनस भी लग रहा पर प्लेयर, ठीक है, और ये पर प्लेयर के उपर है, पूरी team back करते हैं, तो 40 का direct माइनस लगेगा, इसी इच का अपको ध्यान रखना है, बाकि scoring बहुत ज़रे सिंपल होने वाली है, और मैं आपको आगे बता 42 teams निकल काएंगी हमारे FFC mode से, 6 teams जाएंगी हमारी कौन सी FFPR वाली आपको पता उसमें टीम और अभी है, तो यहाँ पर 48 teams हो जाएंगे, close qualifiers के अंदर, आपको schedule ledger, RAC, close qualifiers का, यहाँ पर हमारे 4 दिन होने वाले matches, close qualifiers के 5 दिन planes होने वाला है, हमारी total 48 teams को बारा-बार-बा teams के group में बाटा जाएगा, 6 matches खिलाए जाएंगे per day and वहीं अगर हम बात करेंगे, इसके बाद हर एक दिन, यहाँ से day 1 से 2 team, day 2 से 2 team, day 3 से 2 team and day 4 से 2 team, total 8 team निकल के आएंगे, जो directly league stage की तरफ आगे बढ़ेंगी, बर जो बचिवी teams हैं, 3rd से ले की 5th position से के अंदर, per day के अं जो कि आपको यहाँ पर नजर आ रहा है, आप लोग बाकी read भी कर सकतो, यह कुछी जिनका आपको ध्यार नखने जो कि मैंने आपको बता दी हैं, बट इसके अलावा काफी सारी और चीज़े होने वाली है, points होने वाले, यहाँ पर group के points होने वाले, तो बाकी मेरे खाल से करना, शांती से गेम खेलना, फेर एक मेच का टेंशन, दूसरे मेच में मत लेके जाना, चिल मारो, अराम से खेलो, experience लो, जरूरी यह है कि देखो, मैं आपको एक चीज़े बताना चाहूँगा, आज के दिन, जरनी बहुत जरूरी है, मंजिल नहीं, जरनी important है, और इस जरन नहीं, बहुत कुछ सिखोगे, तो tension मत लो, qualify हो पाई है, नहीं हो पाई, तुमने अपना try करा, तुमने कुछ निया सिखा, यह बहुत जरने important है, किसी भी match का load, अगले match मत लेके जाना, दसो को दैसो मैच, चिल मार के खेलना, आराम से शान्ती से, बैटरी चार्ज रखने अगर हम बात करेंगे, तो यह सारी चीज़े होने वाली है, आगे आपको sanctions भी देखने को मिलेंगे, जब आप league stages या close qualifiers की तरफ आगे बढ़ जाओगे, और मेरे खाल से इस से जाना है, कुछ भी नहीं, बताने के लाइक बचा हुआ है, एक क्रोड का price बूले किस तरह किस पॉसंद आई होगी, ऐसे वीडियोस पर काफी कम support आता है, लास्ट में subscribe के लिए भी बोल लो तो प्लीज सस्क्राइब करना, और साथ में बेले के नबा के notification और पर डालना, वीडियो अगर पहली बार, वीडियो अगर देख रहे हो, यहां तक देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करना, आज का लाइक है, जो भी आप लोग करना चाहूँ, वो कर सकते हो, और साथ इसाथ चैनल पर पहली बार हो, तो subscribe को लो, बेले के नबा के नोटिफिकेशन और पर डालना मैं मिलता हूँ, बहुत लिए नेक्स वीडियो पर कमेंट करके मुझसे क्वेशन इसक्राबर्स के लिए तो देख लिए अपने सबसे, बागे मैं मिलता हूँ, नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, और टड़ा